बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। ओके क्लास, प्रीवियस लेक्चर में हमने एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट किया था और आज के इस लेक्चर में हम क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री के सब पार्ट्स को कवर करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू की स्टेटमेंट है find the indicated terms of the following sequences. हमारे पास ये डिफरेंट सीक्वेंसेस हैं और इनसे रिलेटेड हमारे पास ये टर्म्स इन्वॉल्व है जो हमें यहाँ से फाइंड करनी है। और इस टर्म को फाइंड आउट करने के लिए फर्स्टली हम अपने सीक्वेंस में ये देखेंगे कि किस टाइप का रिलेशन आ रहा है टर्म्स के दरमियान में, यानी एक टर्म से दूसरी टर्म किस तरह से चेंज हो रही है। जैसा कि फ़र्स्ट सीक्वेंस को अगर नोट करें तो फ़र्स्ट टर्म आ रही है हमारे पास इस सीक्वेंस में टू, सेकंड टर्म है सिक्स, तो सिक्स और टू के दरमियान में डिफरेंस आता है फोर का। इलेवन और सिक्स, अब सेकंड और थर्ड टर्म में अगर डिफरेंस देखें तो डिफरेंस आ रहा है फाइव का। हमने सिमिलैरिटी निकालनी है, यानी इन जो मौजूदा टर्म्स हैं इनको देखते हुए हमने सिमिलैरिटी यहाँ से सर्च आउट करनी है। नेक्स्ट है हमारे पास टर्म सेवनटीन और सेवनटीन और इलेवन के दरमियान जो डिफरेंस आ रहा है वो है सिक्स। सो अब नोट करें इन दोनों के दरमियान में डिफरेंस है फोर, सिक्स और इलेवन के दरमियान में डिफरेंस है फाइव, इलेवन और सेवनटीन के बिटवीन डिफरेंस आ रहा है सिक्स। इसी तरह जो नेक्स्ट आने वाली टर्म्स होंगी उनमें डिफरेंस आएगा seven, eight, nine up to so on. तो इसी कंडीशन को हम यूज़ करते हुए नेक्स्ट इंडिकेटेड टर्म्स को फाइंड आउट करेंगे और हर सीक्वेंस की जो करेक्टरिस्टिक है वो डिफरेंट होगी। जब भी आपने किसी सीक्वेंस को सॉल्व करना हो तो फर्स्टली आपने उनके दरमियान का डिफरेंस फाइंड करना है। अप टू सॉन और हमें यहाँ से टर्म चाहिए ए सेवन। ये हमारे पास ए वन यानी फ़र्स्ट टर्म है, ये ए टू सेकेंड टर्म, ये ए थ्री है और ये हमारे पास ए फोर है। और अब नेक्स्ट हम टर्म जो है ए सेवन फाइंड आउट करना चाह रहे हैं। इसी सीक्वेंस को तरतीब के साथ हम कंटिन्यू रखेंगे। टू, टू प्लस फोर और इन दोनों की एडिशन हमारे पास है सिक्स, सिक्स प्लस फाइव और इन दोनों की addition eleven eleven plus six next seventeen plus seven और सेवनटीन और सेवन को प्लस करें तो हमारे पास twenty four twenty four plus eight twenty four और एट को प्लस करें तो thirty two thirty two plus nine दोनों को प्लस करें तो नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास forty one. So next term हमारे पास है फोर्टी वन प्लस टेन। ये हमारे पास first term, second, third, four, five, six और ये टर्म हमारे पास सेवन। सेवन्थ टर्म तक हम पहुंच चुके हैं, सो इसको यहीं से अप टू सॉन कर दें और अब तमाम नंबर्स को वापस ऐड कर लें। Two, six, eleven, seventeen, twenty four, thirty two, forty one plus up to so on. इसे ऐड ना भी करें तो खैर है, क्योंकि हमारे पास जो ए सेवन है वो हमारी टर्म हमें मिल चुकी है। So A seven is equal to forty one, that's the answer. Next sequence है one, three, twelve, sixty up to so on और इसमें से टर्म फाइंड करनी है हमने ए सिक्स। क्लास इस सीक्वेंस में अब हम चेक करेंगे कि किस चीज़ का डिफरेंस आ रहा है। डिफरेंस जो है वो मल्टीप्लिकेशन का भी हो सकता है, डिवीजन का भी हो सकता है और सिंपल सब्ट्रैक्शन का भी हो सकता है और एडिशन भी हो सकती है। तो यहाँ क्योंकि नंबर ज़्यादा डिजिट से इंक्रीज़ हो रहे हैं इसलिए यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन ज़रूर इन्वॉल्व होगी। तो नोट करें, वन को थ्री से मल्टीप्लाई करवाया गया, थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करवाया गया तो ट्वेल्व, और ट्वेल्व को फर्दर फाइव से मल्टीप्लाई करवा लिया गया। यानी इस वे में ये मल्टीप्लिकेशन इंक्रीज़ हो रही है। अब हम सीक्वेंस को इसी मल्टीप्लिकेशन के अकॉर्डिंगली ज़रा सब पार्ट्स में कन्वर्ट करेंगे।
वन मल्टीप्लाई थ्री और ये दोनों टर्म्स मल्टीप्लाई होकर three, so three multiply by four और ये दोनों टर्म्स मल्टीप्लाई होकर twelve, twelve multiply by five. Next term आ जाएगी सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय सिक्स, दोनों को मल्टीप्लाई करवा दें थ्री सिक्सटी और नेक्स्ट अब थ्री सिक्सटी को हमें मल्टीप्लाई करवाना है सेवन से। First term, second, third, four, five और ये आ गई सिक्स। सो सिक्स टर्म तक हमने ओपन कर लिया। अब हम इसे फर्दर अप टू सो ऑन कर देंगे। अब इन्हें मल्टीप्लाई करवा लें, थ्री, ट्वेल्व, सिक्सटी, थ्री सिक्सटी और फर्दर सेवन से मल्टीप्लाई करवाना है तो ये आ जाएगा। सो काउंटिंग वाइज हमारी a six term is equal to है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी। नेक्स्ट है हमारे पास one, three by two, five by four, seven by eight up to so on a seven. Class यहाँ नोट करें, थ्री में टू प्लस हो तो फाइव, फाइव में टू प्लस हो तो सेवन। इट्स मीन ऊपर वाले डिजिट्स में टू प्लस होता जा रहा है। अब हम नीचे के डिफरेंस को चेक करेंगे। नीचे यहाँ टू है तो यहाँ फोर, टू को टू से मल्टीप्लाई करवाया तो फोर और फोर को टू से मल्टीप्लाई करवाया तो एट, यानी नीचे वाले नंबर्स टू से मल्टीप्लाई हो रहे हैं और ऊपर वाले नंबर्स में टू प्लस हो रहा है। नीचे वाले जो टू के मल्टीपल्स हैं इन्हें हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये टू की पावर वन, ये टू की पावर टू, ये टू की पावर थ्री और इसी तरह टू की पावर्स को इंक्रीज़ कर लेंगे। सो स्टार्ट करते हैं हम अपने इस प्रोसीजर को। तो ये आ जाएगा वन प्लस टू ओवर टू की पावर वन। नेक्स्ट हमारे पास ये आ जाएगा थ्री, यानी इन दोनों टर्म्स को प्लस किया तो ये आ जाएगा थ्री, थ्री प्लस टू और नीचे टू की power increase. Three plus two is equal to five, five plus two over two cube, seven plus two over two has power four, nine plus two over two has power five.
नेक्स्ट आ जाएगी टर्म हमारे पास eleven plus two over two has power six comma up to so on. अब हम इन नंबर्स को प्लस कर लेंगे क्योंकि हम अपनी सेवन टर्म तक पहुंच चुके हैं। One two three four five six seven. So ये आ जाएगा three by two, five by two, seven, nine और ये टू नीचे से हम इनकी पावर सॉल्व करके लिख लेंगे। Four, eight, sixteen, eleven over thirty two और ये आ जाएगा thirteen over sixty four plus और ये up to so on. So is seven is equal to thirteen over sixty four. Next हमारे पास जो क्वेश्चन है उसमें सीक्वेंस है one one minus three five minus seven nine up to so on A eight, यानी हमने एट्थ टर्म फाइंड आउट करनी है। हमारे पास टर्म्स कौन कौन सी अवेलेबल हैं? One two three four five और ये सिक्स। हमें जस्ट यहाँ से ए एट टर्म जो है वो फाइंड आउट करनी है। तो हम सबसे पहले इसका रिलेशन फाइंड करेंगे कि फर्स्ट टर्म जो है वो सेकंड वाली टर्म से क्या रिलेशन बना रही है। क्लास नोट करें, एक टर्म नेगेटिव है तो दूसरी टर्म पॉजिटिव, और एक पॉजिटिव टर्म के बाद वापस एक नेगेटिव टर्म। पॉजिटिव है तो एक टर्म छोड़ के नेक्स्ट टर्म जो है वो अगेन पॉजिटिव है और यहाँ भी अगेन पॉजिटिव है। तो इस रिलेशन में देखिए हमारे पास नोटेशन किस वे में चेंज हो रही है। अगर इस फर्स्ट वन में माइनस फोर को प्लस कर दिया जाए तो क्या रिजल्ट आएगा? माइनस थ्री। और नेक्स्ट अब इस माइनस थ्री में अगर हम माइनस फोर मज़ीद सॉल्व करें तो ये आएगा माइनस सेवन। यानी जो नेगेटिव टर्म्स हैं उनमें माइनस फोर प्लस करने से हमारे पास वेरी नेक्स्ट टर्म आती है। और इसी तरह नोट करें जो पॉजिटिव टर्म्स आ रही हैं इनमें अगर फोर प्लस करें तो वेरी नेक्स्ट टर्म्स मौजूद हो रही हैं हमारे पास। सो इसी सीक्वेंस को देखते हुए हम यहाँ पे ये कंटिन्यू करेंगे अपने steps. One one, positive terms का आपस में रिलेशन है और नेगेटिव टर्म्स का आपस में रिलेशन है। One minus four, one plus four और नेक्स्ट आगे हमारे पास माइनस थ्री माइनस फोर, इन दोनों नंबर्स को प्लस करें तो ये आ जाएगा फाइव।
फाइव प्लस फोर और वेरी नेक्स्ट नंबर में अब नेगेटिव टर्म ने आना है, सो ये दोनों प्लस होकर यहाँ पर जाएंगे तो ये आएगा minus seven minus seven minus four. ये मैं यहाँ से कॉमा लगा रही हूँ। अब नेगेटिव टर्म के बाद पॉजिटिव टर्म की बारी है। Five plus four is equal to nine, so यहाँ पर आएगा नाइन प्लस फोर कोमा और ये अप टू सोन, क्योंकि हमारे पास एट टर्म जो है वो आ चुकी है। अब हम इसको वापस सॉल्व करेंगे। नाइन माइनस इलेवन और thirteen up to so on. One two three four five six seven eight. So A eight is equal to thirteen. That's the solution. Fifth part है हमारे पास one minus three five seven nine up to so on A eight. Class जो अभी हमने फोर्थ क्वेश्चन कवर किया है ये भी सेम उसी जैसा है और इसमें जो रिलेशन आ रहा है, जो डिफरेंस आ रहा है, वो सबसे पहले नोट करें तो वो उसी डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली माइनस फोर और प्लस फोर का डिफरेंस है। जैसे वन में फोर प्लस करें तो फाइव, इस सीक्वेंस में भी एक टर्म पॉजिटिव है तो दूसरी नेगेटिव, पॉजिटिव और वेरी नेक्स्ट टर्म नेगेटिव, यानी इसके सीक्वेंस को हम इसी तरह लेंगे। पॉजिटिव टर्म को पॉजिटिव टर्म के अकॉर्डिंगली सॉल्व कर लेंगे, यानी पॉजिटिव के अकॉर्डिंगली डिफरेंस फाइंड करेंगे और नेगेटिव टर्म का नेगेटिव टर्म के अकॉर्डिंगली डिफरेंस फाइंड आउट करेंगे। तो नोट करें वन प्लस फाइव, ये वन प्लस फोर को सॉल्व करेंगे ये तो ये टोटल आ गया फाइव। अब फाइव प्लस फोर को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा टोटल नाइन, यानी यहाँ पे जो नंबर मौजूद होगा उसमें फोर प्लस करेंगे तो वेरी नेक्स्ट पॉजिटिव नंबर आ जाएगा। और इसी तरह जो नेगेटिव नंबर है उसमें अगर हम माइनस फोर ऐड कर दें तो ये हमारे पास वेरी नेक्स्ट नेगेटिव नंबर बन जाएगा। सो इसी डेफिनेशन को हम कंटिन्यू करेंगे मज़ीद। One plus four minus three minus four five plus four, और ये फाइव कहाँ से लिखा, ये इस पॉजिटिव नंबर को ऐड करके यहाँ पे लिखा। अब इसी तरह इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे हम लिखेंगे minus seven minus four, next आ जाएगा नाइन plus four और इसके बाद आ जाएगा हमारे पास minus eleven minus four comma up to so on. One two three four five six seven eight इसलिए हम यहाँ पे स्टॉप कर लिया हमने अपनी सीक्वेंस को। Minus three five minus seven nine minus eleven thirteen and minus fifteen up to so on. So इस सीक्वेंस में एट्थ टर्म हमारे पास है माइनस फिफ्टीन। नेक्स्ट अब ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री है और क्वेश्चन नंबर थ्री की स्टेटमेंट है find the next two terms of the following sequences. और ये फोर सीक्वेंसेस हैं और इनके अकॉर्डिंगली हमने इनको सॉल्व करना है और next two terms find out करनी है। फर्स्ट पार्ट है seven nine twelve sixteen up to so on. Class difference check करेंगे किस नंबर का है, तो सेवन और नाइन के बिटवीन जो डिफरेंस है वो है टू और नाइन और ट्वेल्व के दरमियान डिफरेंस है थ्री और ट्वेल्व और सिक्सटीन के बिटवीन डिफरेंस को अगर चेक करें तो ये हमारे पास है फोर। इसका मतलब है वेरी नेक्स्ट नंबर के दरमियान में फाइव का डिफरेंस होगा। सो हम इसी कंडीशन को यूज़ करते हुए अपने इस सीक्वेंस को मज़ीद कंटिन्यू करेंगे। Seven seven plus two, seven plus two is equal to nine और नेक्स्ट आ गया नाइन प्लस थ्री और ये आ गया nine plus three is equal to twelve, twelve plus four, twelve plus four is equal to sixteen, sixteen plus five. यहाँ तक ये हमारा सिक्सटीन जो कि ऊपर अवेलेबल भी है और इससे नेक्स्ट अब हमने जस्ट टू टर्म्स फाइंड करनी है। एक टर्म हमने लिख ली और नेक्स्ट टर्म है हमारे पास ट्वेंटी वन प्लस सिक्स और ये अप टू सो ऑन। इनको वापस ऐड कर लें और ये up to so on. That's the answer. Second part है one three seven fifteen thirty one up to so on. इस सीक्वेंस में देखें वन और थ्री के बिटवीन जो डिफरेंस है वो है हमारे पास टू का डिफरेंस और थ्री और सेवन के बिटवीन में डिफरेंस फोर है, सेवन और फिफ्टीन के बिटवीन में डिफरेंस एट है और फिफ्टीन और थर्टी वन के दरमियान में डिफरेंस सिक्सटीन आ रहा है। यानी टू की पावर वन, टू की power two, two cube, two four, इसी तरह से नंबर्स ऐड होते जा रहे हैं। सो, इसी डेफिनेशन को हम मज़ीद कंटिन्यू करेंगे।
वन प्लस टू और नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास थ्री प्लस टू की पावर टू। नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास seven plus two cube. Next हमारे पास आएगा fifteen plus two has power four. और इस सबको सॉल्व करें तो हमारे पास आएगा थर्टी वन। नेक्स्ट टर्म आ गई thirty one plus two has power five. और अब इसको सॉल्व करें तो ये आएगा हमारे पास थर्टी वन प्लस टू की पावर अगर फाइव हो तो this is equal to thirty two. दोनों को प्लस कर लें, ये आ जाएगा sixty three. So sixty three plus two has power six plus up to so on. Next two term हमने लिखनी है, इसलिए हमने इसको यहीं पे स्टॉप किया। अब इन नंबर्स को ऐड कर लें। थर्टी वन और थर्टी वन के बाद सिक्सटी थ्री और सिक्सटी थ्री के बाद इसका रिज़ल्ट ओपन करें तो ये हमारे पास आएगा sixty three plus sixty four. दोनों को प्लस कर लें one twenty seven plus up to so on. So this is the answer. Next sequence है one two twelve forty up to so on. इसमें भी ज़्यादा डिजिट्स का डिफरेंस आ रहा है, इसका मतलब है यहाँ पे भी मल्टीप्लिकेशन इन्वॉल्व है। अब इनका रिलेशन फाइंड आउट करने के लिए हम इनको इस तरह से सेट करेंगे। सिंपली फर्स्ट नंबर हमारे पास माइनस वन है, सेकेंडली टू नंबर है, दोनों का डिफरेंस चेक करें तो ये आता है हमारे पास थ्री। और यहाँ से ज़्यादा डिफरेंस है इसलिए इनमें सब्ट्रैक्शन का डिफरेंस नहीं, कुछ मल्टीप्लिकेशन का डिफरेंस है, इसलिए हम यहाँ पर चेक करेंगे कि किन नंबर से मल्टीप्लाई करवाया गया। टू और टू को मल्टीप्लाई करवाया जाए अगर सिक्स से तो हमारे पास आता है ट्वेल्व। इट्स मीन इसको अगर हम चेंज करें तो ये आएगा two multiply three multiply two is equal to twelve.
क्योंकि हमारे पास इवन फैक्टर्स अवेलेबल हैं, इसलिए हम इनके पेयरिंग करेंगे तो ये आ जाएगा three multiply by two has power two is equal to twelve. अब हम चेक करेंगे क्या फोर्टी भी इस तरह से लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे क्योंकि थ्री एक ऑड नंबर आ गया तो थ्री के बाद वेरी नेक्स्ट नंबर और चेक करें तो वो हमारे पास फाइव आता है। फाइव मल्टीप्लाई टू क्यूब, दोनों को मल्टीप्लाई करवा दें, ये आ जाएगा five two cube is equal to eight और ये आ जाएगा forty. It's mean odd numbers को टू की पावर से मल्टीप्लाई करवाया गया यहाँ पे। सो इसी डेफिनेशन का यूज़ करते हुए हम अपने पूरे सीक्वेंस को टू की पावर से मल्टीप्लाई करवा देंगे। फर्स्टली हमने ज़ीरो से मल्टीप्लाई करवाया, उसके बाद टू की पावर वन से माइनस वन, माइनस वन के बाद इंटीजर ज़ीरो आता है, ज़ीरो यहाँ पे मिसिंग है। सो वन क्योंकि मैंने लिखा, अब इसी तरह नेक्स्ट टर्म में भी हम एक एक टर्म छोड़ के टर्म्स लेंगे। वन के बाद टू आता है लेकिन हम यहाँ पे टू नहीं लिखेंगे, हम थ्री लिखेंगे, क्योंकि जैसे इन दोनों के दरमियान में हमने एक इंटीजर को स्किप किया है, वैसे ही अब वन और थ्री के दरमियान में भी एक इंटीजर को स्किप करेंगे। Five multiply two cube, five के बाद ऑड नंबर आता है सेवन, सेवन के बाद ऑड नंबर नाइन और ये अप टू सोन। अब इनको बैक मल्टीप्लाई करवा लें, टू ट्वेल्व फोर्टी, ये सिक्सटीन, सिक्सटीन को सेवन से मल्टीप्लाई करवाएं, वन ट्वेल्व, और नेक्स्ट अब हमारे पास नाइन जो कि मल्टीप्लाई हो रहा है थर्टी टू से, तो मल्टीप्लाई करवा लें इनको, टू एटी एट और ये अप टू सोन। लास्ट वाला पार्ट है one minus three five minus seven nine minus eleven up to so on. Class question number two के फोर्थ और फिफ्थ पार्ट को जिस वे में सॉल्व किया गया वैसे ही आप इसे सॉल्व करें और माइनस इलेवन के बाद इसकी नेक्स्ट टू टर्म्स फाइंड करके इसको अप टू सॉन में लिखते हैं। ठीक है, ये एक क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस के लिए है, इसे आपने प्रैक्टिस करनी है इस पर और इसका फाइनल आंसर फाइंड आउट करना है।
इसका आंसर हमारे पास होगा थर्टीन, यानी इसके बाद जो टर्म बनेगी वो हमारे पास थर्टीन और माइनस फिफ्टीन होगी और प्लस कोमा अप टू सॉन। ये टर्म्स हमारे पास वेरी नेक्स्ट टू टर्म्स होंगी। तो अब आप इनकी प्रैक्टिस करनी है और आंसर भी इसका फाइंड आउट करना है। ओके क्लास, ये था हमारा आज का लेक्चर। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़, स्टे ब्लेस्ड, दुआओं में याद रखिएगा।